इस सवाल में गिवन है आपको a car of mass 1000 kg negotiates a banked curve of radius 90 meter on a frictionless road. The banking angle is 45 degree. The speed of car is dash. Banking of road का सवाल है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि बैंकिंग हम रोड की करते क्यों हैं। जहां भी मोड़ आता है वहां हम रोड को एक तरफ से झुका देते हैं। इसका कारण है कि जब झुक जाएगा तो ज्यादा स्पीड से आप गाड़ी को वहां से ले जा सकोगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप देखें ये रोड आपका यहाँ पे ऐसे टर्न ले रहा है, मतलब ये आपका ऐसे टर्न है, उसको ऐसे इस पोर्शन में दिखाया है। इसको आप और बेटर समझें तो ऐसा समझें आप कि फॉर एग्जांपल ऐसे आपका टर्न जो होगा रोड का, वहां पे रोड को आपने ऐसे बैंक कर दिया है, झुका दिया है एक तरफ से, तो वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा है। ऐसा करने से होता क्या है, अगर फ्लैट रोड पे, अगर ये रोड फ्लैट होता और यहाँ पे आप बेंड करते तो आपको इस साइड एक ही फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शन फोर्स। जब ये रोड बैंक हो जाता है तो फ्रिक्शन फोर्स के साथ साथ नॉर्मल रिएक्शन का भी एक कंपोनेंट इस साइड आता है, जो कि सेंटर की तरफ फ्रिक्शन फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन का कंपोनेंट मिला के सेंटर की तरफ लगने वाले फोर्स को बढ़ा देता है, और सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स बढ़ गया तो आप ज्यादा वेलोसिटी से घूम सकेंगे। इसलिए आप बैंकिंग ऑफ रोड करते हैं। बैंकिंग ऑफ रोड में ऐसा रहता है कि आपके पास एक मैक्सिमम वैल्यू तक आप स्पीड अप गाड़ी को कर सकते हैं, उसके बाद करेंगे तो फ्रिक्शन और नॉर्मल को दोनों को मिला के उनके पास इतना फोर्स नहीं है कि वो उस वेलोसिटी से उसको घुमा सके। इसलिए उस केस में जब भी वो ज़्यादा स्पीड कर देगा उस लिमिटिंग केस से, तो आपकी गाड़ी बाहर की तरफ स्किड करती है, क्योंकि अंदर वाला फोर्स उसको रोक नहीं पाता है। उल्टा भी इसमें पॉसिबल है, अगर आप बहुत कम स्पीड कर देंगे, आपने सर्कस में डेथ वेल पढ़ा देखा होगा, मौत का कुआं, उसमें जो बाइक वाला होता है उसको एक पर्टिकुलर स्पीड से बाइक घुमानी पड़ती है। अगर उस पर्टिकुलर स्पीड से बाइक नहीं घुमाएगा तो गिर जाएगा। इसका मतलब बैंक रोड पे एक मिनिमम स्पीड भी मेंटेन करनी पड़ेगी और एक मैक्सिमम स्पीड के अंदर भी रहना पड़ेगा। वी मिन और वी मैक्स के अंदर आपकी गाड़ी चलेगी तो आप सेफली उस रोड को ट्रेवल कर पाएंगे। अब इसका लंबा डेरिवेशन है कि वी मैक्स वी मिन क्या होता है। वी मैक्स और वी मिन के फॉर्मूले ये हैं। डेरिवेशन के लिए आप हमारे डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको रिक्वायरमेंट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और डायरेक्टली याद भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्या क्या कहा गया है कि फ्रिक्शन लेस रोड है।
मतलब इसी केस का हम जनरलाइज केस का आप एक स्पेशल केस डिस्कस कर रहे हैं कि फ्रिक्शनलेस है। फ्रिक्शनलेस है तो म्यू जीरो होगा, अगर म्यू जीरो होगा तो ये टर्म हटेगी, ये टर्म हटेगी, यहाँ पे देखें ये टर्म हटेगी, ये टर्म हटेगी, तो वी मैक्स और वी मिन सेम आ जाएगा। इसका मतलब velocity should be equal to root G R. Root G R velocity आपकी होनी पड़ेगी फ्रिक्शनलेस इंक्लाइंड प्लेन पे, सॉरी रूट जी आर साथ में टेन थीटा भी। अगर आपका बैंक रोड है, फ्रिक्शनलेस है, तब वी मैक्स वी मिन की दो वैल्यू नहीं बल्कि एक सिंगल वैल्यू आती है जिसकी वैल्यू है root G R tan theta. इसका मतलब स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन पे आप एक फिक्स वेलोसिटी के साथ ही गाड़ी को मूव करेंगे तो आप वहां पे चल सकते हैं, अदरवाइज नहीं। वैल्यूज पुट करेंगे, जी टेन है, रेडियस नाइन्टी है और tan theta tan forty five one है, अंडर रूट नाइन हंड्रेड रूट करेंगे तो थर्टी मीटर पर सेकेंड ये आपका आ, आ जाएगा जिस वेलोसिटी से आपकी गाड़ी इस पर्टिकुलर सर्कल में घूमेगी। तो answer is thirty metre per second. Banking of road का इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको समझ में आया कि रोड को बैंक क्यों करते हैं, ताकि एक नॉर्मल रिएक्शन का कंपोनेंट भी सेंटर की तरफ आ जाए और गाड़ी को ज्यादा फास्ट मूव कर पाए। लेकिन बैंकिंग ऑफ रोड में आपका मैक्सिमम वैल्यू भी होती है वेलोसिटी की और मिनिमम वैल्यू भी, दोनों के बीच में ही गाड़ी रखनी पड़ती है। उसके बाद आप इसी जो दो आपके फॉर्मूले हैं इनके स्पेशल केस भी डिस्कस कर सकते हैं। एक में जिसमें आपने फ्रिक्शनलेस इंक्लाइंड प्लेन माना है तो आपका फॉर्मूला ये हो गया। एक और केस आता है जिसमें आप बोलते हैं कि रफ तो है बट इंक्लाइंड प्लेन नहीं है, तो उसको भी हम किसी और सवाल में देखेंगे। Thank you.